कोटा में आज ACB ने कारेवाई करते वर निभाग के केटल गार्ड और वंड़क्षक को चार हजार रुपाई के रिश्वत लेते धरत बुचा है ACB ने चंबल घड़ियाल अभ्यारन शेतर में धड़ले से चल रहे अवैत बज़री खुन का भंड़ा फोट किया है और घटकाना वंचौकी पर तैनात केटल गार्ड दिनीश्व और वंड़क्षक प्रोकेश्चन को गिरखता किया है पूटा ACB की ASP ठाकूर चंदुशीर के निदेशन में पूरी कारेवई को अलजाब दिया गया ठाकूर चंदुशीर के मुताबिक दोनों गर्ग कर्मियों की जिम्यदारी अवैत खुनन की रोगताग की थी लेकिन ये दोनों ही 5,000 रुपाय पूरी ट्रेक्टर ट्रॉली लेकर अवैत खुनन को बढ़ावा दे रहे थी नीरज मीरा नाम के परिवादी ने ACB में शुकायत की थी जिसकी ACB ने भूस खोरों के खिलाख चौल बिचाया ACB टीम की अवैत खननन के इस खेल पर नजर बनी हुई थी बगत तक सामने आया है कि तकरीबन 300 ट्रेक्टर ट्रॉली रोजाना चंबल नदी से नितर गर्चिले के अलग-अलग इलाकों में सप्लाई कर रहे थे इसमें वर्णुखा के साथ दूसरे मैका में भी चांदी कूप रही है हमें कई दिनों से शिकायत मिल रही थी कि ये जो घगताना चौकी है और मानसगाव है वहां से अवैद बजरी बहुत बड़ी मात्रा में खनन हो रही है चंबल के अंदर और जो घड़ियाल चित्र के अधिकारी करमचारी हैं उनकी मिली भगत से नाओं में लदकर खन कीवी बजरी सैकडो ट्रैक्टरों में लदलद के वहां से निकल रही है और सडक मार्ग से अवैद रूप से इनका परिवहन हो रहा है इस शिकायत का हमने सत्यापन किया था उसकी फोटोग्राप्स वीडियोग्राफी उगरा हुई मुख्विरों के जरीए और जब हमने सहीं पाया तो फिर हमारे एक परिवादी जो उस एरिया के हमारे पास आए परिवादी ने दगताना चौकी के दो स्टाफ को जो एक फॉरिस्ट गार्ड है मुकेश और एक दिनेस इन दोनों को चार हजार रुपए लेते हुए आज ट्रैप किया है बारह दस तारीक को सत्यापन इनका जब कराए गया तो एक हजार उनों ने ले लिये थे दस हजार क निकालने के लिए और पांच हजार में बात फाइनल हो गई चार हजार राज दिये उनको पकड़ा गया है रंगे हाथ दोनों को ही इसमें बड़ी बात है कि ये इस शेत्र से सैक्डो जो ट्रैक्टर परिवन हो रहा है इसमें जो हमें शिकायत थी यही थी कि जो वहाँ पे अपडेट रहने के लिए यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें कोटाखवर.com पर और हाँ बैल आइकन दवाना ना भूले